Hello guys, welcome to my channel GURSEHAJ Coaching Classes. I hope guys well guys आज की वीडियो में हम बात करेंगे Annexure Forms के रिगार्डिंग। बहुत सारे बच्चे की इंक्वायरीज आ रही थी कि मैम हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रीसबमिट है, हमने रीड्राफ्ट के साथ अपना प्रोजेक्ट सबमिट करना है और लास्ट पे जो फॉर्म लगने हैं Annexure Forms वो हमने कैसे लगाने हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Full Details बताऊंगी। अगर फर्स्ट टाइम आई हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। तो देखिए गाइस, ये मैंने कैंडिडेट्स के जैसे Annexure Forms है, आपने क्या करना है, जैसे जो डीडी ड्राफ्ट है IGNOU यूनिवर्सिटी के नाम पे आपको डीडी ड्राफ्ट कट करवाना है वन थाउजेंड का। इफ़ आपका जो प्रोजेक्ट है वो रीसबमिट है, अगर फर्स्ट टाइम सबमिट है तो आपके फाइव हंड्रेड जो फीस रहेगी वो ही कट होगी। अगर आपने फ़ीस कट नहीं करवाई तो फाइव हंड्रेड का डीडी ड्राफ्ट लगा सकते हो, फ्रंट पे अपने I card के साथ लगाना है, फिर बाकी का प्रोजेक्ट। ये जो मीनिंग मान के चलो ये डॉक्यूमेंट्स आपको शो हो रहे हैं, ये गाइड के फॉर्म्स हैं, गाइड के डॉक्यूमेंट्स हैं। तो यहाँ से आपको जो annexure थ्री है, सबसे पहले आपने जो बुक वाला है एनेक्सर नंबर थ्री अपनी निकालना है, बुक से कट कर सकते हो, नहीं तो प्रिंट निकाल सकते हो। इसकी सॉल्व और अनसॉल्व दोनों पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगी। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नेम है GURSEHAJ Coaching Classes, आपको ईजिली मिल जाएगा, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाना, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करके ग्रुप को ईजिली जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हो। अनसॉल्व को आप प्रिंट निकाल लेना, सॉल्व को देख के फिल कर लेना। तो जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा दिन है, ये आपकी मार्क्स डिटेल्स रहेगी। टेन टेन मार्क्स में आपको आएंगे, तो प्रॉपर अपने मार्क्स फिल करने हैं। उसके बाद आपका सेकंड चरण है, जैसे दूसरा चरण है, वहाँ भी, भी आपको जैसे थर्टी एक्टिविटीज़ होती है, तो हर एक एक्टिविटीज़ की क्रिया योजना के दस से नंबर आएंगे, लाइक नाइन मार्क्स हैं। उसके बाद क्रियाएँ अपनी कितनी है, रिपोर्ट उसका कितना है, कुल आपको जो थर्टी से आउट ऑफ कितने मार्क्स मिले हैं वो आपको डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी है। तो जैसे ये मान के चलो पांच एक्टिविटीज़ की है, सेम ही बाकी की एक्टिविटी सिक्स एक्टिविटीज़ से लेके आप चेक कर सकते हो। अगर आप फिल करना चाहते हो तो वीडियो को पॉज करके भी फिल कर सकते हो। सिक्स एक्टिविटीज़ से लेके आपको थर्टी एक्टिविटीज़ तक प्रॉपर अभी सभी मार्क्स फिल करने हैं, टोटल करना है और आउट ऑफ नाइन हंड्रेड आपका बनेगा। नाइन हंड्रेड से आपको आउट ऑफ कितने मार्क्स मिले हैं वो यहाँ पे आपको टोटल करके लिखना है। तो प्रॉपर आपको इस वे में अपने जो फॉर्म्स हैं वो फिल करने हैं। उसके बाद देखिए तीसरा चरण आ जाएगा। तीसरे चरण में आपके पाँच दिन होते हैं, पाँच दिन में आपको कितने मार्क्स मिले हैं, क्योंकि ये जो आपका जैसे तीसरा चरण होता है ना, तीसरे चरण के जो पाँच दिन हैं ये आपके करिकुलम के हैं कि आपने जो पाठ्यक्रम जो योजना है वो बनाई है तो उसके ये मार्क्स रहेंगे करिकुलम के। उसके बाद एक्टिविटीज़, क्योंकि एक दिन में अगर आप तीन एक्टिविटी करते हो तो तीन एक्टिविटी के अकॉर्डिंग टोटल आएगा। अगर आप एक दिन में चार एक्टिविटीज़ करते हो, पाँच में जो आपका तीसरा चरण है उसमें पाँच दिन होते हैं, एक दिन में चार एक्टिविटीज़ है तो उसके टोटल लगेंगे। फिर आपके दूसरे दिन की चार एक्टिविटी, फिर आपके तीसरे दिन की चार एक्टिविटी, फिर आपके फोर्थ डे की फोर एक्टिविटी, लाइक चार एक्टिविटीज़। उसके बाद आपका जो फिफ्थ डे है उसकी भी आपकी फोर एक्टिविटी, तो टोटल इनका यहाँ पे मेंशन हो जाएगा। उसके बाद आपका प्रॉपर जो टोटल रहेगा वो सभी डिटेल्स मैंने फी, फिल की, की हुई है, तो आप चेक कर सकते हो। उसके बाद आपने क्या करना है, जैसे पहले क्या होता था कि हमारा गाइड हमें सेवेंटी परसेंट देता था, बट ये अभी क्रॉस हो चुका है, इसको आप कट कर सकते हो। हमारा जो गाइड रहेगा वो आपको थर्टी परसेंट नंबर देगा और IGNOU का जो गाइड रहेगा वो आपको सेवेंटी परसेंट नंबर देगा। तो आपको थर्टी का थर्टी परसेंट निकालना है और ऐसे आप मेंशन कर सकते हो। उसके बाद एक रिपोर्ट होती है, ये जो स्पेस होती है ये एज अ गाइड के लिए होती है, जो आपका गाइड होता है जिसको आप जैसे जिसकी क्वालिफिकेशन ई टी टी या फिर बी एड की हुई है तो उसको आप गाइड एज अ ले सकते हो, हायर कर सकते हो, जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स देने के लिए एलिजिबल हो। क्योंकि सम स्कूल में क्या है कि गाइड डॉक्यूमेंट्स नहीं दे सकते या फिर वो बोल देते हैं कि हम नहीं देंगे, तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में जो भी जे बी टी या फिर E T T B Ed teacher है तो आप उसको गाइड हायर कर सकते हो। वेट, तो ये जो रिपोर्ट रहेगी ये आपका गाइड लिखेगा, जैसे मैंने एज एक डेमो आपको बताया है, तो आप इसी को भी यूज़ कर सकते हो या फिर थोड़ी बहुत अपनी लाइन से चेंजेस कर सकते हो। तो प्रॉपर आपकी गाइड की रिपोर्ट रहेगी। उसके बाद आपका जिस दिन सबमिट करोगे लास्ट डेट रहेगी और आपका जो भी मीनिंग स्पेस जहाँ से आप बिलोंग करते हो वो आपका यहाँ पे नाम मेंशन हो जाएगा। गाइड के साइन, जो आपका गाइड रहेगा उसके साइन होंगे। और यहाँ पे देखिए जो आप बता पूछ रहे हो बार बार कि मैम स्कूल के स्टैम्प कहाँ पे लगनी है, प्रिंसिपल के साइन कहाँ पे होने हैं, तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि आपके साइन और स्टैम्प होगी। जैसे ये स्कूल के स्टैम्प लगी हुई है तो आपको सेम स्टैम्प और साइन करवाने हैं प्रिंसिपल के। जब आपका ये एनेक्शर नंबर थ्री जो फिल हो गया आपका, उसके बाद आपका एनेक्शर सिक्स होता है। मोस्टली ये आपका रीजनिंग सेंटर का होता है, तो आर सी सेंटर से आपको करवाना होता है। बट यहाँ पे मीनिंग आर सी सेंटर वालों ने मना कर दिया था कि हम नहीं करेंगे, तो स्कूल से ही साइन करवा लिए, बट ये आर सी सेंटर के लिए होता है आपका। उसके लिए आपका जो एनेक्शर्स क है ये आपका लगेगा वन क एनेक्शर्स, जहाँ पे भी आपको प्रॉपर डिटेल्स फिल करनी है, अपना नेम फिल करना है, किस स्कूल में प्रोजेक्ट जाकर कंप्लीट किया वो, आपका इनरोलमेंट नंबर कितने डेज़ में आपको कंप्लीट किया वो सभी डिटेल्स, दिनांक फिल करनी है, स्थान फिल करना है। और यहाँ पे भी जैसे स्कूल की स्टैंप और साइन करवाने हैं तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। बाकी की आपकी वीडियोस की डिटेल्स है कि आपका नेम क्या है, इनरोलमेंट नंबर क्या है, आपने कितनी वीडियोस बनाई, कैसे आपने अपलोड की, वो सभी डिटेल्स है। और नीचे आपका जैसे जो गाइड का नेम, कॉन्टैक्ट नंबर, उनका ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ मेंशन है। और यहाँ पे स्कूल के स्टैंप और प्रिंसिपल के साइन है। उसके बाद आपका वन ख एनेक्शर ये कैंडिडेट की तरफ से होता है कि उसने प्रॉपर अपना नेम वगैरह सब कुछ डाला हुआ है, प्रॉपर अपनी वीडियोस उसने मेंटेन की है, वो टिक की है। उसके बाद उन्होंने अपने नेम और अपना लाइक सभी डिटेल्स मेंशन की हुई है। फिर आपका आ जाएगा गाइड का एनेक्शर जी, आपका जो लास्ट वाला एनेक्शर सेवन ए गाइड का, इसके साथ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जो मैंने वीडियो फ्रंट में आपको दिखाए हैं। गाइड का क्या नेम है, उसके क्वालिफिकेशन वगैरह क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, वो सभी डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में लगाने हैं। साथ में ही आपको उनके जो भी स्पेस जो कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह है वो सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो इसी प्रकार से आपको जो आपके Annexure Forms है वो कंप्लीट करने हैं। I hope आपको सभी डिटेल्स क्या समझ आ चुकी है Annexure Forms की भी कैसे फिल करने हैं। सेम ही इंग्लिश।